आज पुरा देश एक शुर में कह रहा है मैं हूँ मोधी का परिवार लालू यादो के एक बयान के बाद बढ़ने लगा पीम नरेंद्र मोधी का परिवार पीम मोधी के फैमली मेंबर की गिनती में तेजी से हो रही बढ़ोत्री लालुयादों की टिपड़ी पढ़ गई खुद पर ही भारी ट्विटर पर ट्रेंड कर रहा है हैश्टेक मोदी का परिवार राजत सुप्रीमों लालुयादों ने पीएम मोदी को लेकर बीते दिन जन विश्वास रैली में मंच उसे कहा कि पीएम मोदी का कोई परिवार नहीं है इस बाग को एंडिये नी इतनी गंबीर्दा से ले लिया कि वो पीएम मोदी के परिवार को बढ़ाने में जुट गए इस वक्त एंडिये के सभी नेता एक जुट होकर और लालुयादों के उस बयान का विरोत कर रहे हैं और साथ ही जवाब दे रहे हैं जिसका सबूर शोशल मीडिया पर इस वक्तेजी से वारल हो रहा है ट्विटर पर पीएम मोदी को लेकर उनके सपोर्ट में हैश्टेक मोदी का परिवार ट्रेंड कर रहा है इतना ही नहीं एंडिये के सभी दिगर नेताओं ने ट्विटर पर अपने आईडी हैंडल के नाम के साथ PM मोदी को सपोर्ट देने के लिए मोदी का परिवार लिखा है और मोदी का परिवार नाम से इस नई मुहिम की शुरुवात की गए जिसमें कि ग्रिह मंत्री अमिश्शा, जेपी नडडा समराथ चौदरी, विजैसीना सीम योगी अधित्यनाथ गिरिराथ सिंग, ऐसे कई नेताओं ने ये बदलाव किये हैं जानकारी के लिए बताते चले कि लालो यादों ने राविवार को जन विश्वास रैली में कहा था कि पीए मोदी आजकल परिवार वाद पर हमला करते हैं मैं पूछता हूँ कि तुम बताओ कि तुम्हारी कुछ संतान क्यों नहीं हुई आगे राजत सुप्रेमों कहते हैं कि उनके पास तो परिवार ही नहीं है वो तो हिंदू भी नहीं है उनके मा के देहाद के वक्त उन्हों ने बाल दाड़ी तक नहीं बनवाई दूसरी दाड़ जनकारिकले बताते चले कि पीएम मोदी ने लालू यादों के उस बयान का पलेटवार करते हुए मूँ तोड़ जवाब दे दिया है और कहा है कि मैं जब भी परिवारवात की राजलीती की बात करता हूँ तो विपक्ष के लोग कहते हैं मोदी का तो परिवार नहीं है इस पर पीएम मोदी ऐसी बात कहते हैं जिसके बाद उन सभी विरोधियों का मूब बंद हो जाता है पीएम मोदी कहते हैं कि मेरा देश 140 कडोर देशवासी ही मेरा परिवार है देशवासियों के लिए मैं बच्पन में घर चोड़ चुका हूँ और इनी के लिए पूरा जीवन खपा दूँगा पी एम मोदी ने लालू यादों के उस बयान पर आज तलांगाना से जवाब दिया और विपक्षपर तीखा हमला बोला है इतना ही नहीं उन्होंने ये भी कहा कि अपने परिवार के लिए करप्शन करने वाले लोग मेरे परिवार के बारे में पूछ रहे हैं वह याद दिलाते चले कि 2019 के लोकसवाचुना के वक्त भी ऐसा दौर आया था जिस समय राहुल गांदी की तरफ से पी एम मोदी को लेकर एक आपती जनक टिपड़ी की गई थी जहां कहा गया था चौकिदार चोर है ठीक उसी तरह 2024 के इलेक्शन के पास आते ही विपक्ष ने एक और नया टैग लाइन बना लिया जहां वो केंदर पर हमलावर हो सके लेकिन शाद लालू यादो के तरफ से बोली गई वो बात लालू यादो पर उलट भारी पढ़ती दिख रही है